हेलो दोस्तों, गर्भावस्था के दवरान प्रिगनेंट महला के लिए भरपूर निंद लेना बहु जरूरी होता है। जरूरी होता है कि महला अपने रात के खाने के बारे में ध्यान दखे। ऐसे में अच्छी निंद लेने के लिए जरूरी है कि महला अपने रात को लिए जाने वाले आहार का अच्छे से ध्यान दखे। क्योंकि यदि प्रिग्नेंट महला रात की डाइट में कुछ भी गलत खा लेती हैं तो इसके कारण उन्हें सोने में परिशानी होती है और निंद पूरी नहीं होने के कारण और गलत खाना खा लेने के कारण उन्हें सेहत संबंधी परिशानियां भी होने लगती है तो इस वीडियो के माध्यन से जानते हैं कि सोने से पहले या रात को प्रिगनेंट महला को क्या नहीं खाने चाहिए दोस्तों प्रिगनेंट महला को रात को सोने से पहले ज्यादा मसालेदार और टेलिये आहार का सेबन नहीं करना चाहिए जंक फूड नहीं खाने चाहिए, जादा भारी भोजन नहीं करने चाहिए क्योंकि ऐसे आहार को हजम करने में प्रिगनेंट महला को दिकत हो सकती है जिसके कारण प्रिगनेंट महला को गैस, पेट में दर्द, खटी दकार जैसी परिशानी हो सकती है और प्रेगनेंट महला को यदि ऐसी धिकतें होती है तो इसके कारण महला को सोने में परिशाने हो सकती है इसलिए प्रेगनेंटी के दोरान ज्यादा तेल मसालेदार खाने से बचना चाहिए रात में ताकि निंद अच्छी तरह से पूरी हो सके दोस्तों जिन खादे पदार्थों को खाने से प्रेगनेंट महला को गैस बनती हो जैसे कि गोभी, चने की दाल, पत्ता गोभी, प्याज, ऐसी चीजें जो गैस बन जाती है उनका सेवन रात में नहीं करना चाहिए क्योंकि यदि ऐसे आहार का आप सेबन करती है तो गैस बन जाएगा और गैस बनने के बाद पेच दर्द भी हो सकती है निंद भी नहीं आएगे और इसके कारण आपकी निंद खराब होगी और निंद अगर पूरी नहीं हुई तो शेहत संबदी समस्याएं होने लगती है क्योंकि इम्यूनिटी ऐसे ही कमजोर होता है तगनेंची के दोराओं तो अपने स्वास्त का बिशेश ध्यान रखना बहुत जरूरी है तो ऐसा कुछ भी नहीं खाएं जिससे आपको गैस बने दोस्तों कैफिन युक चीजों का भी सेवन रात के समय नहीं करना चाहिए कैफिन आपको कोल्डिंग्स में होगा चाय में कॉफी में चोकलेट में तो रात में सोने से पहले इन चीजों का इस्तेमाल आपको भूल कर भी नहीं करने चाहिए क्योंकि जब भी आप कैफिन ले आप भर्पूर निंद नहीं लेंगी तो आपको कमजोरी की भी समस्यां हो जाएगी और भी समस्यां भी होते ही रहेगी तो कोई भी परिषानी से बचने के लिए रात को आप इन चीजों को जरूरे बायद करें तो दोस्तों यह कुछ खादे पदार्त हैं जिन्हें प्रेगनेंट महला को सोने से पहले नहीं लेने चाहिए ताकि रात को आराम से निंद आ सके अगर आप पूरा निंद लेती हैं तो आगे भी कोई समस्या नहीं होगी और आपको भी फ्रेस महसूस होगा तो इन बातों का आप जरूर ध्याम दख थैंक ये लेन